हेलो बच्चों, मेरी पाठशाला में आपका आज भी स्वागत है। आज हम class eight math chapter three उसमें हम समझेंगे parallelogram के बारे में। तो ये चैप्टर है quadrilaterals के बारे में, उनकी प्रॉपर्टीज़, उनकी डेफिनेशन। तो जो मैंने पहला वीडियो बनाया था इस टॉपिक पे, उस पर आपको समझाया था कि जो quadrilaterals होती हैं वो कई प्रकार की होती हैं, जैसे स्क्वायर, rectangle, ट्रेपीजियम, काइट। तो ये सब हम समझ चुके हैं। तो आज हम क्या करेंगे, parallelogram को समझेंगे। तो parallelogram क्या होती है? parallelogram वो शेप है जिसकी अपोजिट साइड्स पैरेलल होती हैं। ये थोड़ा अच्छे से बना नहीं है, थोड़ा अच्छे से बनाते हैं ठीक से, ऐसे। तो parallelogram is a shape whose opposite sides are parallel. अगर आपने सिंपल डेफिनेशन लिखनी है तो इसमें पहले हम समझ लेते हैं कि ये जो साइड्स हैं चार इसकी, इन साइड्स में जो अपोजिट साइड्स होते हैं सामने वाली और पास वाली साइड्स को कहते हैं एडजेसेंट। एडजेसेंट। तो ये एडजेसेंट साइड्स हैं और ये एडजेसेंट एंगल्स हैं। एडजेसेंट साइड्स, एडजेसेंट एंगल्स। इसके पास में ये है तो ये एडजेसेंट एंगल है, इसके पास में ये है तो ये पेयर बनेगा एक, इसके पास में ये है तो ये पेयर बनेगा, इसके पास में ये है तो ये पेयर बनेगा। तो एक पेयर ऐसे बनेगा, एक ऐसे बनेगा, एक ऐसे बनेगा, ऐसे बनेगा, चार पेयर बनेंगे एडजेसेंट एंगल्स के। और एडजेसेंट साइड क्या हुई, ये एक साइड, ये साइड एक पेयर, दूसरा ये पेयर। अपोजिट जो सामने है अपोजिट, ऐसे ही अपोजिट एंगल, इसके अपोजिट ये एंगल है, इसके अपोजिट ये एंगल है। ठीक है। तो अगर मैं आपको लिख के बताऊं, थोड़ा सा इनका नेम देके, A B C D. तो एडजेसेंट एंगल्स क्या होंगे? एक पेयर होगा ए और डी का, ये एडजेसेंट एंगल्स हैं। डी और सी का पेयर होगा, सी और बी का पेयर होगा और ए और बी का पेयर होगा। ये एडजेसेंट एंगल्स हैं। और अपोजिट एंगल क्या होंगे? ए के अपोजिट होगा सी और बी के अपोजिट होगा डी। ये हो गए अपोजिट। ये अपोजिट एंगल्स हैं, ये एडजेसेंट एंगल्स हैं। और साइड्स में एडजेसेंट साइड होगी ए बी और ए डी, ये एक पेयर बनेगा। ए डी और D C, A B A D, A D D C, फिर डी सी बी सी और बी सी ए बी। तो ये एडजेसेंट पेयर्स हैं किसके? साइड्स के। ये एक पेयर, दूसरा पेयर ऐसे, तीसरा पेयर ऐसे, चौथा पेयर ऐसे। और अपोजिट साइड्स क्या होंगी? अपोजिट साइड्स में ए बी के अपोजिट आएगा सी डी और बी सी के अपोजिट में आएगा ए डी। ठीक है, ये कई बार बच्चे कंफ्यूज कर जाते हैं, इसलिए मैं आपको समझा रहा हूँ। अभी हम प्रॉपर्टीज पे नहीं आए हैं, सिर्फ ये बता रहा हूँ कि इसके एडजेसेंट साइड्स क्या होते हैं और एडजेसेंट एंगल्स क्या होते हैं। तो अब इसकी प्रॉपर्टीज पर आते हैं हम। तो पहली प्रॉपर्टी क्या होती है? फर्स्ट प्रॉपर्टी होती है अपोजिट साइड्स आर पैरेलल। ये तो पहली प्रॉपर्टी है, तभी इसको parallelogram कहा। parallelogram क्यों? क्योंकि अपोजिट साइड्स आर पैरेलल। ये इसके पैरेलल है और ये इसके पैरेलल है। दूसरा प्रॉपर्टी क्या होती है? अपोजिट साइड्स आर इक्वल। ये इसके बराबर है, ये इसके बराबर है। फिर तीसरे प्रॉपर्टी क्या होती है? Opposite angles are equal. Opposite sides भी इक्वल हैं और अपोजिट एंगल्स आर इक्वल. मतलब एंगल ए जो है वो एंगल सी के बराबर है और एंगल बी जो है एंगल डी के बराबर है। अपोजिट साइड का मतलब A D is equal to B C and A B is equal to C D. ये अपोजिट साइड इक्वल है, ये अपोजिट एंगल इक्वल है। ठीक है। No angle is of 90 degree.
कोई एंगल 90 डिग्री का नहीं होता। अगर 90 डिग्री का होगा तो इसकी बन जाएगा स्पेशल केस जिसे कहते हैं rectangle. rectangle में भी ये सेम प्रॉपर्टीज होती हैं तीनों, लेकिन उसके सभी एंगल्स 90 डिग्री के होते हैं। अगर कोई भी एंगल 90 डिग्री का नहीं है तो parallelogram. तो ये चार प्रॉपर्टीज हो गई। नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या होती है इसकी पांचवी? फिफ्थ प्रॉपर्टी क्या है? Adjacent angles are supplementary. Supplementary का मतलब उनका जोड़ 180 होगा, जैसे angle A plus angle D, इसका जोड़ होगा 180 डिग्री, या angle D plus angle C is 180 degree. कोई भी एडजेसेंट लोगे, ये पेयर लोगे 180, ये पेयर लोगे 180, ये पेयर लोगे 180, ये पेयर लोगे 180। ये कहाँ से, अगर आपको याद है जब हम पैरेलल लाइंस का समझ रहे थे तो एक ट्रांसवर्सल दो पैरेलल लाइंस को कटती है, तो interior angles on the same side are supplementary. तो ये भी है, एक पैरेलल लाइन है, इसको ये लाइन काट रही है, तो ये become interior angles on the same side. ये पैरेलल लाइन है तो ये काट रही है, तो ये become, these become the interior angles on the same side. तो अगर आप फोकस करोगे इसको ध्यान से तो आप समझ जाओगे कि ये प्रॉपर्टी से हम कह रहे हैं कि जो इंटीरियर एंगल्स हैं, एडजेसेंट एंगल्स हैं, उनका जोड़ 180 होगा। ऐसे ही angle C plus angle B और ऐसे angle A plus angle B, सभी का जोड़ 180 डिग्री होगा, एडजेसेंट जो पेयर हैं। तो ये इसकी फिफ्थ प्रॉपर्टी है। ये सब प्रॉपर्टीज आपको आनी चाहिए, क्योंकि जब आप इसके क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो वहाँ पे आपको एकदम क्लिक करेगा कि कौन सी प्रॉपर्टी हम यूज कर सकते हैं। अभी हम एक डायगोनल बनाते हैं। डायगोनल क्या होता है? This is the line joining two vertices which are not adjacent. Adjacent नहीं है, इस वर्टेक्स का एडजेसेंट ये है और उसको ज्वाइन करना है। तो हमारी दो ट्रायंगल बन गई, ट्रायंगल ए बी सी और ट्रायंगल सी डी ए या ट्रायंगल ए डी सी, जैसे भी लिखना चाहें। अभी दो ट्रायंगल में जब हम ट्रायंगल्स की कॉन्ग्रुएंस समझ रहे थे तो आपको बताया था एस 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 एक मेथड होता है कॉन्ग्रुएंस का। दो ट्रायंगल्स की कॉरस्पॉन्डिंग साइड इक्वल्स हैं तो वो ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट होगी। अभी यहाँ देखिए, ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल, इसमें ये साइड इसके बराबर है because it these are the sides of parallelogram. ये साइड इसके बराबर है, अपोजिट साइड्स इक्वल होती हैं। तो ये वाली जो साइड है दोनों में कॉमन है, इस ट्रायंगल में ये भी साइड है और इस ट्रायंगल में ये भी है, तो मतलब ये साइड इसके बराबर है, ये इसके बराबर है और ये साइड दोनों में है, तो एस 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 तीनों साइड्स बराबर हैं। तो इसका मतलब है कि ये ट्रायंगल दोनों कॉन्ग्रुएंट हैं। Triangle A B C is congruent to triangle, इसको लिखेंगे कैसे, ए बी सी लिखा तो हम लिखेंगे C D A, C D A. इसका मैंने बताया था ना आपको मेथड होता है लिखने का, क्योंकि जो A B side C D के बराबर है, बी सी जो है डी ए के बराबर है और ए सी ए सी के बराबर है, क्योंकि एक ही साइड है। तो जब ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट होती हैं तो एंगल्स बराबर होते हैं, मतलब ये एंगल इसके बराबर होगा। और वैसे भी देखिए ये दो पैरेलल लाइंस को एक लाइन काटती है तो ये वर्टिकली अपोजिट एंगल हो गए, ये इक्वल होंगे। Vertically opposite, sorry, these are interior angles on the interior, ये हैं interior angles on the alternate interior angles, alternate interior angles हैं वो बराबर हैं। तो ये पैरेलल लाइन है, इस पैरेलल लाइन को इसने काटा, ये अल्टरनेट, ये इसके बराबर है, और ये एंगल जो है इसके बराबर है, और ये एंगल इसके बराबर है। तो तीनों एंगल भी बराबर हैं, तीनों साइड्स भी बराबर हैं। ठीक है, एंगल्स का लिख के बताऊं, एंगल सी ए बी, ये वाला एंगल सी ए बी इसके बराबर है डी सी ए के बराबर है। ठीक है, और angle B C A, B C A is equal to angle D A C, और एंगल बी एंगल डी के बराबर है। तीनों एंगल बराबर हैं, तीनों साइड बराबर हैं और दोनों ट्रायंगल्स कॉन्ग्रुएंट हैं। तो ये प्रॉपर्टीज आपको यूज़ करनी पड़ेंगी जब आप क्वेश्चंस करेंगे। आपने देखना ये एंगल इसके बराबर है, इसके बराबर है, तो क्वेश्चंस आपके सॉल्व होंगे। और दूसरी चीज़ क्या होती है इसमें, दोनों डायगोनल्स इक्वल साइज के नहीं होते। एक डायगोनल बना जब ए और सी को कनेक्ट किया, दूसरा डायगोनल बना जब बी और डी को कनेक्ट किया। बी सी जो, ए सी जो डायगोनल है, ए सी डायगोनल जो है is not equal to diagonal B D, दोनों की लंबाई डिफरेंट है, लेकिन ये दोनों एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं। ये नेक्स्ट प्रॉपर्टी है, diagonals bisect each other. Bisect मतलब दो बराबर बांट हिस्सों में बांटना, दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना। ये वाला डायगोनल इसको डिवाइड कर रहा है दो इक्वल पार्ट में, मान लीजिए ओ है तो O D is equal to O B, O D is equal to O B, ये पार्ट इसके बराबर है, और ये वाला डायगोनल इसको बाइसेक्ट कर रहा है तो O A is equal to O C, ये ओ है बीच में, थोड़ा सा मैं क्लियर कर देता हूँ, ये पॉइंट ओ है जहां पर दोनों डायगोनल एक दूसरे को काट रहे हैं। तो ये वाला डायगोनल इसको दो हिस्सों में बांट रहा है और ये वाला डायगोनल इसको बांट रहा है, ये वाला इसको बांट रहा है और ये वाला इसको बांट रहा है। That means O A is equal to O C and O D is equal to O B. और ये अपोजिट एंगल्स होंगे, वर्टिकली अपोजिट एंगल, ये इसके बराबर होगा और ये इसके बराबर होगा। तो ये सब चीज़ें आपने समझनी है क्योंकि क्वेश्चंस में चीज़ें आपको यूज़ करनी पड़ सकती हैं। तो डायगोनल्स इक्वल नहीं होते, that is one point, but they bisect each other, मतलब उनके जो पार्ट्स हैं वो इक्वल होंगे। तो ये सभी प्रॉपर्टीज हैं parallelogram की, जिनको आपने अच्छे से समझ लेना है। समझने के बाद जब हम क्वेश्चंस पे आएंगे तो इसमें से कोई ना कोई प्रॉपर्टी आपको यूज़ करनी होगी, उसी प्रॉपर्टी को समझ के आप क्वेश्चंस को जो सॉल्व करेंगे। कभी आपको हो सकता है कोई एंगल निकालना पड़े या उसकी लंबाई निकालनी पड़े साइड की, ठीक है। तो ये parallelogram का टॉपिक हम यहाँ पे क्लोज करते हैं क्योंकि टॉपिक काफ़ी लंबा है। इसके जो बाकी के quadrilaterals के जो बाकी पॉइंट्स हैं वो हम अगले कुछ वीडियोस में समझेंगे। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे आप प्लीज़ ज़रूर लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करें ताकि उनको भी इसका थोड़ा लाभ मिले। और अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी करें। Thank you.